जम्मू कश्मीर में सेना के आक्शन के बाद एक के बाद एक आतंकी ठोके जा रहे हैं कश्मीर में सेना का बदला शुरू हो चुका है पाकिस्तानी आतंकियों को जहन्नुम डिपोर्ट किया जा रहा है डोडा में तीन आतंकवादियों को जहनुम पहुचाने के साथ अब बारी बाकी आतंकियों की है लेकिन इन तीन आतंकियों के जरीए से सिले को एक ऐसी जनकारी मिली है जिसके बाद पाकिस्तान के मनसूबों पर पानी फिरने वाला है आतंकी जम्मू में इतने बड़े स्तरपर आतंकी हमलों को कैसे अंजाम दे रहे हैं इसे लेकर बड़ी जानकारी मिली है जानकारी के मुताबिक आतंकी चरवाहों के बनाए गए चार मारगों से कश्मीर पहुँचते हैं और उसके बाद वो अपने नापाक मनसूबों को अंजाम देते हैं कठुआ, उद्धनपुर, डोडा, किश्वाट जीलों में चार ऐसे रूट हैं जिनका इस्तमाल कर आतंकी अपने काले मनसूबों को अंजाम तक पहुँचाते हैं जम्मू में आतंकी चर्वाहों के बनाए गए रूट को इस्तमाल कर, घुसपैट कर, लंबे वक्त तक रुपते हैं उन्हें अपना ठीकाना बनाते हैं और यहीं से वो अपने प्लान को एक्जिक्यूट करते हैं बड़ी बात यह है कि चर्वाहों द्वारा बनाए गए इन रास्तों में कोई गाव नहीं पड़ता है बलकि इन रूटों पर कई ऐसे डॉट यानि ऐसे अश्ताई घर से बने हैं जिनका इस्तमाल चर्वाहों द्वारा होता है और अब इनी डॉक का स्तमाल कर आतंकी इन में छिपते हैं ये बात अब सेना को पता चल चुकी है इसलिए आब इनके अवस्थाई ठिकानों को निशाना बनाना भी शुरू कर दिया है तीन आतंकी मारे जा चुके हैं बाकी भी जल्द मारे जाएंगे जानकारी के मुताबिक पहला रूट उदंपूर मरमाती चिनाप से होते हुए किस्तुवार सिंतन पास और पुलवामा के तुराल को कनेक्ट करता है इसके बाद एक रूट उदंपूर के बसंदगड के पास भी है जहां बदरवार ठाटरी किष्टवार को कनेक्ट करने वाला यह रूट है तीसा रूट कटुआ के बनी छत्रगाल से गंदो घाटी और फिर किष्टवार को कनेक्ट करता है और आपको यह बात पता है कि इनी रूट के आसपास पिष्ले कुछ समय में आतंकी घटनाय हुई है सेना को यह पता है कि इस समय आतंकी कहां छुपे हैं जिने न्यूट्रलाइज करने के लिए चम्मू कश्मीर पुलिस, सी आरपीएफ और इंडेन आर्मी को आपरेशन निरंतर लगातार जारी है ब्योर रिपोर्ट भार तक लगान आर्मीर प्सके हुआ और अपरेशन निर निर ने उन्यूट धिया उन्यूनीक